नमस्कार, मैं हूं Animesh सरकार। आज हम लोग आए हैं इस वीडियो में थोड़ा सा जो बजट नया पेश हुआ है तेईस चौबीस का, उसके बारे में हम थोड़ा डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो हम पूरा का पूरा बजट तो यहाँ पे नहीं दिखा पाएंगे, क्योंकि पूरा बजट अगर दिखाना जाएंगे तो वीडियो बहुत लंबा चौड़ा हो जाएगा। तो बजट का जो हाइलाइट्स है, मतलब जो की फीचर्स है, उसका हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। थोड़ा आप भी बहुत जान सकेंगे कि क्या-क्या है बजट में, क्या नया है, क्या चीज़ें बदलाव किया गया है, वो सब चीज़ें आपको देखने को मिलेगा। और अगर आपको पूरा बजट चाहिए तो मैं बजट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप पूरा का पूरा बजट का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और हम जो अभी की फीचर्स दिखाएंगे उसका भी आप लिंक वहां से मिल जाएगा आपको, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं, दोनों बजट का लिंक वहां पे मिल जाएगा। तो चलिए मेन बजट में बढ़ते हैं। और पहले कह देते कि बजट होता क्या है। बजट देखिए, भारत के संविधान में बजट शब्द का इस्तेमाल नहीं हुआ है। बजट के अलावा वहाँ पे एक शब्द है जो है फाइनेंशियल, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। तो हम बजट कहते हैं, बजट के नाम से ही बहुत सारे लोग जानते हैं कि यह बजट पास होगा। और इकोनॉमिक सिस्टम के लिए, देश के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है बजट। तो every year, every particular year जो फाइनेंशियल ईयर है, तो उस फाइनेंशियल ईयर के स्टार्ट में ही, अप्रैल से जो स्टार्ट होता है और मार्च में एंड होता है, तो उसके पहले बजट का पास होना बहुत ज़रूरी है। भारतीय संविधान के जो आर्टिकल हैं 112, उस 112 आर्टिकल के अनुसार भारत में बजट का पास होना बहुत ज़रूरी है। और 266 एक आर्टिकल है, उसके अनुसार यहाँ पे जो भारत भारत का जो एक फंड होता है, जो आर्थिक फंड होता है, जहाँ से पैसा सरकार कितना खर्च करेगा, कितना पैसा वहाँ पे आया, तो ये सब Parliament में आपको पेश करना पड़ता है। क्योंकि Parliament में अगर किसी की अनुमति नहीं होगी, Parliament की अनुमति के बिना आप कोई भी खर्चा नहीं कर सकते। तो बहुत सारे आर्टिकल्स हैं फाइनेंशियल सेक्टर में, उसके बारे में भी हम अलग वीडियो दिखाएंगे। आज का वीडियो सिर्फ बजट के लिए होगा, तो चलिए बजट की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं बजट का पूरा डिटेल्स आपको दिखाएंगे। तो आगे हैं हम बजट के पीडीएफ के अंदर, आप लोगों को स्क्रीन में दिख रहा होगा। तो ये देखिए बजट का जो की फीचर्स है उसके बारे में ही हम सिर्फ डिस्कस करेंगे। तो चलिए आ जाते हैं यहाँ पे। देखिए बजट में जो पहला हिस्सा है वो है विजन फॉर अमृत काल। तो सरकार का एक कहना है कि हम जो अभी दो हज़ार तेईस में हैं, तो हम अगले ही साल 2022 में भारत का जो इंडिपेंडेंस हुआ है उन्नीस सौ सैंतालीस को लेकर के यहाँ पे हम लोग आज़ादी का पचहत्तर वर्ष हम मना रहे हैं। तो उसके हिसाब से हम अभी अमृत पीढ़ी में हैं, अमृत काल में हैं। तो उसी अमृत काल का ये पहला बजट है, सरकार का ये कहना है। तो उसी विज़न में यहाँ पे तीनों चीज़ें रखा गया है। Opportunities for citizens with focus on the youth, यहाँ पे युवा पीढ़ी को बहुत फोकस में रखा गया है, वहाँ पे उसके लिए बहुत अपॉर्चुनिटीज़ भी है।
ग्रोथ एंड जॉब क्रिएशन दिया जाएगा सरकार की ओर से। Strong and stable macro economic environment ये क्रिएट किया जाएगा। ये विजन है अमृतकाल का, ये विजन है। उसके बाद यहाँ पे सप्तर्षि जो टाइटल दिया गया सेवन प्रायोरिटीज़ का। सेवन प्रायोरिटीज़ मतलब है कि यहाँ पे सातों चीज़ें हैं जिसको प्रायोरिटी में रखा है सरकार ने, और वो सब ये है कि reaching the last mile, youth power, financial sector, green growth, unleashing the potential, infrastructure and investment और इंक्लूसिव डेवलपमेंट। ये जो सातों चीज़ें हैं, इन चीज़ों को अमृत काल में सेवन प्रायोरिटीज़ में डाला गया है, जिसको यहाँ पे सरकार का, सरकार ने इसको नाम दिया है कि सप्तर्षि। ओके, ठीक है। अब आ जाते हैं सबका साथ सबका विकास जो है उसके डेवलपमेंट बारे में। और सबका साथ सबका विकास तो आप जानते हैं कि सरकार का एक नारा है, तो उसी नारे के यहाँ पे डेवलपमेंट है। तो पहला ही सेक्टर आ गया है यहाँ पे एग्रीकल्चर एंड कोऑपरेटिव्स में। तो इस सेक्टर में जो जो किया गया, किया जाएगा, सॉरी किया जाएगा, उसमें है building digital public infrastructure, setting up agriculture accelerator fund, targeting funding है, ए एन बी का हॉर्टिकल्चर क्लीन प्लांट प्रोग्राम है, making India global hub for millets जिसको नाम दिया है श्री अन्ना, और setting up of widely available storage capacity. तो ये सब चीज़ें यहाँ पे एग्रीकल्चर सेक्टर में रखा गया है। उसके बाद है हेल्थ का सेक्टर। हेल्थ में देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 157 new nursing colleges to be established, ये न्यू नर्सिंग कॉलेज यहाँ पे एस्टेब्लिश्ड किया जाएगा। Sickle cell anaemia elimination mission to be launched, ये एक मिशन होगा जो लॉन्च किया जाएगा सरकार की ओर से। New programme to promote research in pharmaceutical sorry pharmaceuticals to be launched, वो भी लॉन्च किया जाएगा। और यहाँ पे देखिए joint public and private medical research होगा, जिसको इनकरेज किया जाएगा भाई सिलेक्ट आईसीएमआर लैब से। ओके, उसके बाद यहाँ पे आ जाइए। अच्छा, उसके पहले यहाँ पे देखिए जीडीपी का परसेंटेज दिया गया है हेल्थ एंड एजुकेशन में, इंक्रीज एंड एक्सपेंडिचर का। तो एडुकेशन का यहाँ पे देख सकते हैं 2.8 था पहले, जो 19 का है फाइनेंशियल ईयर, और 2.9 का जो एडुकेशन का जीडीपी परसेंटेज यहाँ पे देखा है 23 का, अब देख सकते हैं यहाँ पे दिखाया है। हेल्थ का तो 1.4 था, वो अभी 2.1 है। ठीक है, अभी आ जाते हैं एडुकेशन एडुकेशन एंड स्किलिंग सेक्टर में। यहाँ पे देखिए आप देख सकते हैं कि रिवैम्प्ड टीचर्स, टीचर्स ट्रेनिंग होगा कहाँ पे, district institute of education and training में। नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी खोला जाएगा चिल्ड्रनों के लिए, डिजिटल होगा पूरा का पूरा, आप मोबाइल में, कंप्यूटर में, लैपटॉप में देख सकते हैं लाइब्रेरी। और states will be encourage, states को इनकरेज किया जाएगा क्या, किसके लिए, कि to set up physical libraries at panchayat and ward levels. यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हर स्टेट्स को इनकरेज करेगा फिजिकल लाइब्रेरीज को सेटअप करने के लिए पंचायत और वार्ड लेवल में। ओके, उसके बाद यहाँ पे देखिए the big tent that accommodates all, क्या क्या किया गया है यहाँ पे, अचीवमेंट्स जो है सरकार का। नौ करोड़ ड्रिंकिंग वाटर कनेक्शन है रूरल हाउस में, कैश ट्रांसफ़र हुआ है 2.2 लाख करोड़ का फार्मर्स में जो अंडर पीएम किसान के अंडर आता है। Insurance cover for four forty four point six crore persons under P M S B Y and P M J B Y J G Y में है। Forty seven point eight crore P M Jan Dhan bank accounts खोला गया है। Twenty two hundred sorry two hundred twenty crore Covid vaccinations हुआ है। Nine point six crore L P G connection under Ujjwala, eleven point seven crore household toilets constructed under S B M. ये सब यहाँ पे अचीवमेंट्स हैं, देख सकते हैं इंक्लूसिव डेवलपमेंट अचीवमेंट्स ये सरकार का आ, सरकार यहाँ पे दिया गया है सरकार। उसके बाद ये आपको एक आ, ग्राफ मैं दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हैं urban unemployment rate at four year low, जो कि यहाँ पे आपको एक ग्राफ दिख रहा होगा, बहुत ऊंचा है परसेंट में 20.9% यहाँ पे दिखा रहा है। तो बता दूं कि ये जो परसेंट है ये ऊंचा इसलिए दिखा रहा है क्योंकि ये ग्राफ तब लॉकडाउन का वक्त था, तब वहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, तो इसके उसके लिए यहाँ पे देखिए ग्राफ बहुत ज़्यादा ऊंचा है, लेकिन अभी वो घट करके 7.2 में आ गया है। तो सरकार यही कह रहा है कि हाँ अनएम्प्लॉयमेंट घटा है, अनएम्प्लॉयमेंट रेट जो है वो घटा है, क्योंकि देखिए सरकारी नौकरी तो शायद ही कभी-कभी मिलती है, लेकिन सरकार ये मान करके चल रही है कि पब्लिक सेक्टर में भी बहुत सारे लोगों को काम मिला है पहले से ज़्यादा। और यहाँ पे देखिए ग्रोथ जो है रियल जीडीपी का, रियल जीडीपी देख सकते हैं यहाँ पे बढ़ा है, पहले सालों से यहाँ पे बढ़ा है, और आरएचएस का जो ग्रोथ है वो भी बढ़ा है पहले से। तो ये हो गया यह इसका ग्राफ। उसके बाद हम आते हैं रीचिंग द लास्ट माइल्स, जो सप्तर्षि के अंडर था रीचिंग द लास्ट माइल, उसका यहाँ पे डिटेल्स दिया गया है कि उसके अंडर क्या करेगा। प्रधानमंत्री PM PVTG development mission to be launched, ये एक मिशन होगा नया जो लॉन्च्ड किया जाएगा सरकार से। फाइनेंशियल असिस्टेंस होगा to be given for sustainable micro irrigation in drought prone regions of Karnataka, ये कर्नाटक स्टेट्स के लिए होगा। More teachers to be recruit for 740 Eklavya model residence schools. अच्छा, यहाँ पे एकलव्य मॉडल स्कूल्स के लिए आ, बहुत सारे टीचर्स को रिक्रूट कर, करें, करें, हाँ करेगा सरकार। और यहाँ पे है Bharat Shri to be set up for digitalization of ancient inspirations. और इंफ्रास्ट्रक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर एंड इन्वेस्टमेंट में देखा है यहाँ पे Increased capital investment outlay by 33.4% to 10 lakh crore. और उसके बाद continuation of 50 year interest free loan to state governments to incentivity infrastructure investment. Highest ever capital outlay होगा 2.4 लाख करोड़ का for railways. 100 transport infrastructure projects identify for end to end connectivity for ports, coal, steel, fertilizer sector, creating urban infrastructure in tier 2 and 3 cities via establishment of UIDF। ये सब यहाँ पे जो इंफ्रास्ट्रक्चर एंड इन्वेस्टमेंट है वहाँ पे ये सब कहा गया है। उसके बाद आ जाइए unleashing the potential trust based governance. तो मेज्योर्स और एक्सपेक्टेड आउटकम्स यहाँ पे दिया गया है। इसके बारे में हम डिटेल्स में अभी नहीं बता रहे हैं क्योंकि बहुत आ, समय लग जाएगा। आप पीडीएफ डाउनलोड करके बहुत सारा देख सकते हैं हम। आ, अच्छा कुछ कुछ बता देते हैं। देखिए यहाँ पे गवर्नेंस जो policy to be introduced, national data governance, अच्छा यहाँ पे दिया गया है। Enable access to anonymise data for research by startups and academy, Vivad se Vishwas, less strength contract executance for MSMEs जो होगा यहाँ पे। विवाद से विश्वास टू वन टू, अच्छा दोनों है यहाँ पे। ई कोर्ट्स फेज़ थ्री में e courts to be launched, E phase three में ई कोर्ट्स लॉन्च किया जाएगा। N T T digi locker, digi locker जो एक ऐप है जहाँ पे आप लोग अपना जो डाटा है हम वहाँ पे स्टोर करके रख सकते हैं। सरकार का ये बहुत बड़ा एक कदम है डिजी में, डिजिटल में। तो ये digi digital digi locker to be setup for use by business enterprise and charitable trust, उसके लिए भी ये डिजी लॉकर सेटअप किया जाएगा। ओके, फाइव जी सर्विस के लिए यहाँ पे दिया गया है, लैब ग्रोन डायमंड्स है, एल जी डी। ठीक है, अब आ जाते हैं ग्रीन ग्रोथ के बारे में, जो वही सेवन सेक्टर्स सप्तऋषि के under. PM Pranam to be launched, ये पीएम प्रणाम लॉन्च किया जाएगा। देखिए यहाँ पे क्या गया है, will incentive states और UTs to promote usage of alternative fertilizers, 500 new waste to wealth plants. यहाँ पे सरकार का एक बहुत बड़ा कदम है ग्रीन ग्रोथ में, जो कि सरकार बहुत सारा लॉन्च कर रहे हैं, बहुत सारा अम, देख सकते हैं यहाँ पे आप। To be established under Gobardhan, Gobardhan, अच्छा गोवर्धन, अच्छा गोवर्धन है, गोवर्धन स्कीम होगा फॉर प्रमोटिंग सर्कुलर इकोनॉमी, उसका भी एक गोवर्धन भी लॉन्च किया जाएगा, स्कीम है वो।
तो ये सब होगा ग्रीन ग्रोथ में। उसके बाद अमृत पीढ़ी यूथ पावर जो है, यूथ पावर को यहाँ पे अमृत पीढ़ी कहा गया, चलिए बहुत अच्छा है। P M K V Y four point O will be launched, ये कौशल विकास योजना जो है वो फोर पॉइंट ओ होगा, उसको लॉन्च किया जाएगा। आ, उसमें न्यू कोर्सेस लाइक कोडिंग का एक कोर्स आएगा, ए आई का कोर्स आएगा, रोबोटिक्स का कोर्स आएगा। तो ये बहुत सारा नया कोर्स है, उसको वहाँ पे P M K V Y four point O में वो कवरिंग करेंगे सरकार, ठीक है। Measures to boost tourism sectors, tourism sectors को बूस्ट करेंगे। States will be encourage to set up unity malls, unity malls को सेटअप करने के लिए स्टेट्स को बढ़ावा देंगे। तो ये सब अमृत पीढ़ी यूथ पावर के अंदर रखा गया है। चलिए कोई बात नहीं, हम सब अभी अमृत पीढ़ी हैं। फाइनेंशियल सेक्टर में देखिए, फाइनेंशियल सेक्टर में यहाँ पे नेशनल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन रजिस्ट्री, महिला सम्मान बचत पत्र होगा, बेनिफिट्स फॉर सीनियर सिटीजन्स, वहाँ पे देखिए enhance maximum deposit limit for senior citizen savings scheme from fifteen lakh to thirty lakh, इसको बढ़ाया है। जो पंद्रह लाख था उसको थर्टी लाख सीनियर सिटीजन्स का जो डिपॉजिट लिमिट्स था उसको बढ़ाया है यहाँ पे। Setting up of central data processing centre, credit guarantee scheme for MSME, other initiative है यहाँ पे। फिस्कल मैनेजमेंट पे fifty year interest free loans to states. Okay, fiscal consolidation ये आप देख लीजिए एक बार पीडीएफ में, ये सब उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी आप पीडीएफ डाउनलोड करके देख सकते हैं। मैं जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ है उसको मैं बता रहा हूँ यहाँ पे। Indian economy backed by strong macro economics fundamentals, ये भी ग्राफ आप देख सकते हैं पीडीएफ में, देख लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं टैक्स प्रपोजल्स में। तो टैक्स प्रपोजल्स में क्या है कि हायर एक्सपोर्ट्स होगा, हायर डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग है, more value additions in the economy है, ग्रीन एनर्जी एंड मोबिलिटी है। यहाँ पे देखिए चेंजेस टू कस्टम ड्यूटी और बेनिफिट्स क्या होगा उसमें, import of capital goods for Li-ion battery manufacturing, उसमें बेनिफिट्स होगा for greener mobility. Import of mobile camera lens, तो इसमें क्या होगा deepening value addition. Denature ethyl, अच्छा ethyl alcohol for chemical industry, ये सब यहाँ पे दिया गया है चेंजेस और बेनिफिट्स का। ये भी आप एक बार देख सकते हैं अगर आपको पूरा का पूरा चाहिए तो। Direct tax proposal, 44% of the returns on the tax payers portal were processed within 24 hours. Average processing period reduced from 93 to 16 days in 8 years. Processed more than 6.5 crore returns this year. तो ये जो है to reduce the compliance burden, promote entrepreneurial spirit and provide tax relief to citizens, ये टैक्स रिलीफ दिया गया सिटीजन्स को, तो उसके बारे में सरकार का ये एक कवर है यहाँ पे। चलिए further simplifying personal income tax, यहाँ पे देखिए ये जो बहुत बड़ा हाईलाइट हो रहा है, आप न्यूज़ चैनल में देख रहे हैं कि पाँच लाख का जो रिबेट था इनकम टैक्स में, तो उसको बढ़ा करके यहाँ पे सेवन लाख कर दिया गया न्यू रिजाइम में। तो यहाँ पे देखिए वो भी कहा कि income limit for rebate of income tax increased from five lakh to seven lakh in the new regime. और न्यू इनकम टैक्स रिजाइम कुछ इस तरह से होगा, ये देखिए exemption limit increased to three lakh. Three lakh से आपका अगर थ्री लाख तक आपका इनकम है तो आपको कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। थ्री से सिक्स लाख होगा तो फाइव परसेंट होगा, सिक्स से नाइन तो टेन, इस परसेंटेज के हिसाब से आपको टैक्स लगेगा। लेकिन यहाँ पे देखिए पाँच लाख से सात लाख तक का जो टैक्स रिबेट है उसको यहाँ पे छूट दिया गया है कि सात लाख तक अगर आपका इनकम है तो आपको कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। लेकिन सात लाख से अगर आपका थोड़ा भी बढ़ जाए, मतलब पाँच हज़ार दस हज़ार अगर थोड़ा भी बढ़ जाए, सात लाख दस हज़ार अगर आपका इनकम है तो आपको इस हिसाब से फिर टैक्स लगना शुरू हो जाएगा थ्री पॉइंट सिक्स से five percent, six point six से नाइन टेन परसेंट इस हिसाब से। ठीक है, चलिए उसके बाद हम आ जाते हैं simplifying tax benefits for industry, MSME का है ये। अच्छा, ये बहुत बड़ा चीज़ है। यहाँ पे देखिए रुपीस कम्स फ्रॉम, कहाँ से पैसा आता है और रुपीस गोज टू, ये बहुत बड़ा चीज़ है। देखिए ये आपको जानना ज़रूरी है, हमको भी जानना ज़रूरी है। रुपीस कम्स फ्रॉम, कहाँ से पैसा आता है, इनकम टैक्स से, बोरोइंग एंड अदर्स लाइबिलिटीज थे, नॉन टैक्स रिसिप्ट से, नॉन डेप्ट कैपिटल रिसिप्ट से, कस्टम से, गुड्स एंड सर्विस टैक्स का, कॉरपोरेशन टैक्स का, यूनियन एक्साइज ड्यूटीज़ का, यहाँ से हमारा रुपीस आता है सरकार के जो तहबील है उसमें। और रुपीस गोज टू कहाँ जाता है कि पेंशन के, पेंशन के पेंशन में दिया जाता है, इंटरेस्ट पेमेंट में देता है, सेंट्रल स्पॉन्सर स्कीम्स जो है वहाँ पे दिया जाता है, सब्सिडीज देता है, डिफेंस में जाता है, सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स में जाता है, फाइनेंशियल कमीशन एंड अदर जो ट्रांसफर्स है उसमें जाता है, स्टेट शेयर होता है, टैक्स एंड ड्यूटीज़ होता है, अदर एक्सपेंडिचर होता है। तो इसमें रुपीज़ गोज, यहाँ पर पैसा जाता है और यहाँ से पैसा आता है, ये भी अच्छा था। एलोकेशन फॉर स्पेसिफिक मिनिस्ट्री, हर एक मिनिस्ट्री के लिए कितना एलोकेशन हुआ है उसका यहाँ पे लाख करोड़ में दिया गया है। आप ये देख लीजिए एक बार, ये पीडीएफ में आप देख सकते हैं। एलोकेशन ऑफ मेजर स्कीम्स यहाँ पे भी है, फार्मेसी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में, जल जीवन मिशन में, प्रधानमंत्री आवास योजना में वहाँ पे दिया गया है बहुत ज़्यादा, एकलव्य मॉडल रेसिडेंस स्कूल्स में दिया गया है।
तो ये हो गया पूरा का पूरा बजट यहाँ पे ही, और कुछ नहीं है। तो चलिए, आपको अगर ये बजट चाहिए तो मैं लिंक दे दिया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आपको वहाँ से मिल जाएगा, आप डाउनलोड कर सकते हैं। और पूरा का पूरा बजट का भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। दोनों बजट ही आपको की हाइलाइट्स और पूरा का पूरा बजट आपको वहाँ से मिल जाएगा। तो आशा करता हूँ इस वीडियो में आप लोगों को बजट के बारे में बहुत कुछ जानने को मिलेगा मिलेगा। और हम उतना कुछ तो नहीं बता पाए जितना है वहाँ पे वही बताया। ठीक है, चलिए अगले वीडियो में कोशिश करेंगे किसी और वीडियो को, किसी और चीज़ को लेकर के वीडियो बनाने का। और फाइनेंशियल सेक्टर में हम एक वीडियो ज़रूर बनाएंगे। और फाइनेंशियल ईयर और असेसमेंट ईयर ये दोनों भी एक इम्पोर्टेंट चीज़ है, उसको भी लेकर के हम एक वीडियो बनाने का बहुत कोशिश कर रहे हैं। तो बहुत जल्द आपको मिल जाएगा वो वीडियो। तो चलिए, आज का वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हम यूट्यूब में नए नए हैं। तो और अगर आपको क्या चाहिए आप बोलिए, कमेंट में बोलिए आपको क्या चाहिए, आपको क्या पसंद है, उस टाइप का वीडियो हम बना देंगे। चलिए, चैनल से जुड़े रहिए, अच्छा लगेगा आप लोगों को भी, हम हमको भी तो अच्छा लगेगा। चलिए नमस्ते, फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में। धन्यवाद, Jay Hind.